हलो एवरिवण माइनेमी चंदन सिंग गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ डेल्व इंटु के बारे में डेल्व इंटु देखते हैं क्या होता है डेल्व इंटु फ्रेंड्स डेल्व इंटु का पहले एक सिच्वेशन देता हूँ मैं आपको माली जी कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपसे आपके पॉर्सनल लाइफ के बारे में कुछ जादा ही सवाल कर रहा है यानि की वो आपके पॉर्सनल लाइफ में कुछ घुसता ही जा रहा है बहुत डीपली जा रहा है और सारी इंफोर्मेशन बाहर निकाल रहा है आप समझ रहे हैं तो एक ऐसी सिच्वेशन के मैं बात कर रहा हूँ जहां पर आप किसी भी चीज में कुछ जादा ही डीपली चले गए तो इस डीपली जाने को आप कहेंगे डैल्फ और आप इंटु का इस्तमाल उसके साथ करेंगे तो देखते हैं कुछ सेंटेंसेज हैं अगर हिंदी में डैल्फ को देखे तो गहन शोध करना को ज़्याद है शोध हिंदी है और देखिए खूब चानबीन करना बह करते हो किसी चीज़ को बहुत ही केरफुली करते हो क्या करने के लिए in order to discover more और भी आपको जादा जानना है discover करना है कुछ आप information पाना चाहते हैं तो आप एक sentence है you should not delve into my private life आप कह सकते किसी से कि भई कुछ जादा ही तू मेरे private life के बारे में जानना चाह रहा है you should not delve into my private life तो delve into जैसे आपने बोला इसका मतलब हो गया कि अगर यह आपकी private life है तो बंदा इसके अंदर से कुछ जादा ही information बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है तो delve into आ he was trying to delve into her past यानि के एक बंदा है और किसी के past के बारे में कुछ जादा ही जानना चाह रहा है तो वो कुछ खोद खोद के बाहर निकाल रहा है चीजों को इसलिए खोदना भी आपर लिख दिया गया है तो खोद खोद की चीजों को बाहर निकाल रहा है यानि कि वो क्या कर र बर्ब लगाएं और delve को change करते रही है, delve है, delved है, delving हैसे हो जाएगा, into लगाने के बाद उस चीज को दिखाएगे कि किस चीज में वो घुस करके information निकाल रहा है, वो दिखा दीजे, किसी की private life है, personal life है, या कोई book है, कोई matter है, वो आपको यहाँ पर दिखाना होता है, देखो नहीं है, तो वहाँ पर मैं बोलूँगा, delve into, I will delve into this matter, एक और देखी, you need to delve into many books for your research, यानि कि आप research करना चाहते हैं, उस research के लिए आपको बहुत सारे किताबों में घुस कर information निकालने होगी, delve into, एक और, I don't want to delve into your family's history, कि देखो भाईया, मुझे तुमारे family के history के बारे में कोई information निकालने की जरूत नहीं है, I don't want to delve into your family's history, तो आप समझ रहे हैं, तो delve into का आप इस्तमाल ऐसी करेंगे, और आम जिंदगी में इसका इस्तमाल हो ही जाएगा, हलाकि इसका इसे भी कर सकते हैं कि अगर कोई, आपके पास एक wallet है, या bag है, और bag में कोई अंदर ऐसे से क कर रहा है कि कुछ ढूंड रहा है, वहां भी आप कह सकते हैं कि don't delve into my bag, वहां भी आप इस्तमाल कर सकते हैं, हलाकि इस संदर्व में इसका ज्यादा इस्तमाल होता है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना है friends, I hope आपके समझ में आया होगा, तो मिलते हैं अगले वीडियो म keep practicing and have fun, अगर आप चाहें तो इसका एक screenshot ले सकते हैं friends, thank you guys